हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है ETP. ETP मीन्स होता है इन्फ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट। अब इन्फ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट क्या होता है, इसका वर्किंग एंड प्रिंसिपल क्या है, साथ ही साथ इसका मेन पर्पस क्या है, इसे क्यों इस्तेमाल किया जाता है, ये सारी बातें हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं इन्फ्लुएंट। इन्फ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट में जो इन्फ्लुएंट ये वर्ड है इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। इन्फ्लुएंट मीन्स होता है गंदा पानी। अब आप सोच रहे होंगे सीवेज मीन्स भी गंदा पानी होता है, सीवेज मीन्स भी गंदा पानी होता है, पर वो सीवेज में आता है हमारे घरों में से निकलने वाला गंदा पानी, जो कि हम शावर यूज़ करते हैं, जिसमें हम कुछ सब्जियां धोते हैं, कुछ दाल वगैरह धोते हैं, वो सब उसका जो वेस्टेज वाटर है वो आता है हमारे सीवेज में। पर इन्फ्लुएंट में आता है हमारा जो इंडस्ट्री में से वेस्टेज ऑफ वाटर निकलता है, जो बड़े-बड़े कारखानों में से वाटर निकल रहा है, वो सब वाटर आता है हमारा इन्फ्लुएंट। जो हमारा इंडस्ट्री में से वाटर निकल रहा है वो क्या है, बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड है, उसमें केमिकल्स है बहुत सारे, साथ ही साथ ऑयल्स है, ग्रीस है। तो हम क्या कर रहे हैं, उसके ऊपर ट्रीटमेंट कर रहे हैं। ट्रीटमेंट करने के लिए हमने क्या इस प्लांट का यूज़ किया है, इसीलिए इसको क्या कहा, क्या कहा गया है, इन्फ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट, ठीक है। अब इसकी आवश्यकता क्या है वो सबसे पहले जान लेते हैं। हमने कारखानों में से वाटर निकला, पोल्यूटेड वाटर निकला, उसको यदि हमने डायरेक्टली रिवर में छोड़ दिया या नदियों में छोड़ देने के बाद वहाँ की जो एक्वेटिक लाइफ है वो डिस्टर्ब हो जाएंगी। क्यों डिस्टर्ब हो जाएंगी? क्योंकि जो इंडस्ट्री में से वाटर निकल रहा है वो जब बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड है, उसका टेम्परेचर ज़्यादा हाई हो सकता है, कम हो सकता है, ठीक है। नेचुरली टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा, ठीक है, पर उसका पीएच ज़्यादा हो सकता है। साथ ही साथ उसमें क्या है, ऑयल से, ग्रीस से, बहुत ज़्यादा केमिकल्स डाले हुए हैं, ठीक है। इन सब से क्या होगा, जो हमारी एक्वेटिक लाइफ है वो डेंजरस में आ जाएंगी। वहाँ पर जो फिशेस है, जो कुछ जीव जंतु है, वो उनकी डेथ हो जाएंगी। इसलिए हमें क्या करना है, उसको डायरेक्टली रिवर में न छोड़ते हुए इस प्लांट पे वर्क करना है। जो अस्वच्छ पानी है उसको स्वच्छ करके उसके बाद ही रिवर में छोड़ा जाता है या फिर कोई अदर फर्दर यूज़ के लिए उसको यूज़ किया जाता है। तो ये हो गई फ्रेंड्स कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब जानते हैं इसका वर्किंग कैसा होता है, ठीक है, ये वर्क किस प्रकार से करता है। ये जो पूरा प्लांट आपको दिख रहा है इसी को कहा जाता है ETP, ठीक है। ये प्लांट यानी अलग-अलग यहाँ पर प्रोसेस किए जाते हैं। अब ये प्रोसेस होती है चार पार्ट्स में, चार पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। फर्स्ट हमारी होती है प्रिलिमिनरी टेस्ट, ठीक है, उसके बाद सेकेंड आती है हमारी primary, secondary and the tertiary. जो preliminary and the primary test है वो आती है हमारी फिजिकल टेस्ट में। उसके बाद जो सेकेंडरी टेस्ट है वो बायोलॉजिकल टेस्ट ट्रीटमेंट में आती है और जो थर्ड है उसको केमिकल ट्रीटमेंट में आती है। इस प्रकार से इसमें इसको डिवाइड किया गया। हम अब हम जानते हैं जो first, second and third treatment है वो कहाँ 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 तक, मतलब कहाँ तक चलती है, कहाँ पर एंड होती है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारी प्रीलिमिनरी टेस्ट जो कि आती है हमारी फिजिकल टेस्ट में। तो ये जो है सपोज देखिए ये रॉ रॉ इन्फ्लुएंट है, ये कहाँ से आया? इंडस्ट्री में से, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ में से आया, इंडस्ट्री में से पोल्यूटेड वाटर आया। तो ये यहाँ पर क्या हो रहा है, उसके बाद फर्स्ट स्टेज देखिए यहाँ पर स्क्रीन लगाई हुई है, तो ये स्क्रीन क्या कर रही है, यहाँ पर फिल्ट्रेशन का काम कर रही है, ठीक है, फिल्टर कर रही है। इसका अभी कुछ साइज़ होता है, ठीक है, कुछ बेसिक साइज़ होता है जैसे फिफ्टी एम एम वगैरह, वहाँ पर मीन्स यहाँ पर क्या होगा, जैसे छन्ने का काम करेंगे। वाटर में जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं जैसे प्लास्टिक है, प्लास्टिक की बॉटल है, कभी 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 कुछ ज़्यादा बड़ी चीज़ें आ जाती हैं तो वो यहाँ पर क्या होंगे, फ़िल्टर हो जाएंगे, जैसे छन्ने का काम करेंगी। तो उसके बाद क्या होगा, जो वाटर बचेगा वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। इसे फिल्ट्रेशन के लिए लगाया है ताकि ये ऊपर की बड़ी बड़ी चीज़ें सब निकल जाए। उसके बाद सेकंड कहाँ पर वाटर ट्रांसफ़र हो गया, यहाँ पर ये है हमारा ग्रिड चैम्बर। अब ग्रिड चैम्बर में क्या होता है अच्छे से जानिए। ग्रिड चैम्बर में ये होता है जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं, जो साइज़ में बड़े हैं, ज़्यादा साइज़ में बड़े नहीं बोल सकते हम, छोटे जो हाँ, जिसकी डेंसिटी ज़्यादा है, तो वो डेंसिटी ज़्यादा है तो वो क्या करेंगे, नीचे स्टेबल हो जाएंगे, नीचे बैठ जाएंगे। नीचे बैठने के बाद क्या करते हैं, इसको यहाँ से इसे रिमूव कर देते हैं, ठीक है। जो बड़े बड़े ग्रिड वगैरह आए हैं, पत्थर वगैरह आए हैं, उसको रिमूव कर देते हैं। जो ऊपर में पानी हुआ है सेटल, उसको यहाँ पर आगे के लिए प्रोसेस में भेजा जाता है, ठीक है। फर्स्ट हमारी होगी स्क्रीनिंग, फिल्ट्रेशन, सेकेंड हो गई हमारे ग्रिड चैम्बर में। अब हमारा थर्ड, इस थर्ड प्रोसेस के लिए हमारा वाटर आगे भेज दिया गया है। कहाँ पर आया है, oil and grease remove tank में। अब यहाँ पर क्या होगा, अभी जो इंडस्ट्री में से वाटर निकल रहा है उसमें ज़्यादा मात्रा में ऑयल भी होता है, ग्रीस भी होता है। तो यहाँ पर क्या किया जाएगा, ऑयल एंड ग्रीस यहाँ पर टैंक में उसको रिमूव किया जाएगा। तो इसे रिमूव किस तरह से करेंगे, ऊपर में एक बहुत बड़ी ऐसी मशीन चलती है वाटर सरफेस पे, क्योंकि जो ऑयल एंड ग्रीस है वो क्या करेगा, वाटर पे तैरने लगेगा, तैरने लगेगा, इसलिए क्या करेंगे, ऊपर से उसको मशीन चलाई जाती है इस तरह से, ताकि वो ट्रैप करके एक साइड में आ जाए। अगर ये पूरा वाटर है सरफेस पे ट्रैप करके हमें इस तरह से एक साइड में ला रहे, तो इधर से जो बचा हुआ है अच्छा वाटर है उसको हम फर्दर आगे प्रोसेस के लिए भेज देते हैं, जो कि हम आगे देखने वाले हैं। और जो हमारा वो ऑयल एंड ग्रीस निकला उसको हमने वेस्टेज के लिए रिमूव कर दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से हमने क्या किया, ऑयल एंड ग्रीस रिमूव कर दिया इस टैंक में, ठीक है। उसके बाद आगे हमने प्रोसेस के लिए भेज दिया। अब यहाँ पर क्या करें, करेंगे आगे, क्या टैंक कौन सा है हमारा, इक्विलाइजेशन टैंक।
अब हमारे इस इक्विलाइजेशन टैंक में क्या किया जाता है, यहाँ पर जो है एयर प्रोवाइड की जाती है। एयर क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं, यहाँ पर हमें वाटर को इक्विलाइज करना है। क्योंकि क्यों इक्विलाइज करना है, अब इंडस्ट्री में से वाटर आ रहा है तो उनका टेम्परेचर तो सेम नहीं हो सकता, किसी का ज़्यादा होगा, किसी का कम होगा, किसी का पीएच हाई हो सकता है, किसी का पीएच भी लो हो सकता है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, टेम्परेचर मेंटेन करना है, एक जैसा टेम्परेचर वाटर का बनाना है। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर कुछ एयर प्रोवाइड कर रहे हैं अलग से। एयर प्रोवाइड करने के बाद ये मिक्सिंग जैसा काम करेंगे, मिक्स होगा, उससे क्या हो जाएगा, जो वाटर का जो क्वालिटी ये है उसकी क्वालिटी वो एक जैसी हो जाएँगी, ठीक है, टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा। यहाँ पर टेम्परेचर मेंटेन का काम हो रहा है, इसलिए इसको क्या कहा जा रहा है, इक्वलाइजेशन टैंक, वाटर को पूरा इक्वल कर रहा है, ठीक है, उसका टेम्परेचर। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस के लिए हमने वाटर भेज दिया आगे। आगे क्या है, न्यूट्रलाइजेशन टैंक, ठीक है। अब न्यूट्रलाइजेशन टैंक में क्या होगा, यहाँ पर देखिए उसका पीएच मेंटेन किया जाएगा। ज़्यादातर यहाँ पर क्या होता है, सेवन या फिर सेवन पॉइंट फाइव टेम्परेचर पीएच रखा जाता है, ठीक है। पीएच की बात करें हम, यहाँ पर जो न्यूट्रलाइजेशन टैंक में सेवन या सेवन पॉइंट फाइव वाटर का पीएच होना चाहिए। अब वाटर का पीएच ज़्यादा भी हो सकता है, आठ हो सकता है, तो उसे हम कम कर करते हैं, या फिर कम है तो उसमें हम सोल्यूशन डालते हैं, सोल्यूशन उसको फिक्स कर देते हैं, मतलब उसको बढ़ा देते हैं ताकि जो टेम्परेचर पीएच है वो सात या सात पॉइंट फाइव हो जाए। इस तरह से इसको अल्कलाइन मीडिया डालते हैं। इसमें अल्कलाइन मीडिया डालने के बाद क्या होगा, पीएच बढ़ जाएगा, जिसका पीएच कम है, ठीक है, अल्कलाइन मीडिया डालते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, ये वाटर अभी हो गया, सेम हो गया, उसका पीएच सेवन या सेवन पॉइंट फाइव हो गया, तो उसको आगे हम भेज रहे और प्रोसेस के लिए। अब आगे क्या करेंगे, यहाँ पर तो प्लास्टिक वगैरह निकल गया, यहाँ पर ग्रिड निकल गया, यहाँ पर ऑयल ग्रीस निकल गया। उसके बाद हमने उसका टेम्परेचर भी सेट कर दिया, पीएच भी सेट कर दिया। अब इसके बाद क्या कर रहे हैं हम, आगे देखिए कोगुलेशन टैंक दिया हुआ। अब इस कोगुलेशन टैंक में क्या किया जाता है, जो वाटर है उसके ऊपर क्या है, निगेटिव चार्ज है, ठीक है, निगेटिव चार्ज है तो निगेटिव चार्ज होने के बाद क्या है, तो क्या होगा, यहाँ वहाँ पर उनके बीच में रिपल्शन होगा। जो नेगेटिव चार्ज है वो क्या करेंगे, एक दूसरे से दूर भागेंगे, पास में आएंगे क्या नहीं, क्योंकि निगेटिव चार्ज है, सबका निगेटिव चार्ज है, इसलिए वो क्या कर रहे हैं, रिपल्शन कर रहे हैं, एक दूसरे से दूर भाग रहे हैं। तो हमें उसमें उसको पास में लाना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है पॉली एल्यूमिनियम क्लोराइड डाला जाता है, ठीक है, पॉली एल्यूमिनियम क्लोराइड का सोल्यूशन डाला जाता है यहाँ से, जिसमें कि पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। अब क्यों डाल रहे हैं, अब पॉजिटिव चार्ज डाला तो वो क्या होगा, एक दूसरे से अट्रैक्ट होंगे, नेगेटिव एंड पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे से अट्रैक्ट होंगे, पास में आएंगे, ठीक है। पास में आने के बाद वो कांटेक्ट करेंगे, कांटेक्ट में आने के बाद हम क्या करते हैं, ये जो फ्लोकुलेशन है यहाँ से इसको एयर प्रोवाइड किया जाता है, और एयर प्रो-, प्रोवाइड करने के बाद ये क्या करता है, एक दूसरे से कांटेक्ट में आ गए, नेगेटिव एंड पॉजिटिव चार्ज पास में आ गए तो कांटेक्ट कर रहे हैं तो उसमें उससे क्या रिलीज़ हो रहा है, फ्लॉक रिलीज़ हो रहा है, ठीक है। उससे क्या है, फ्लॉक रिलीज़ हो रहा है। फ्लॉक रिलीज, रिलीज़ होने के बाद क्या करेंगे, वो नीचे स्टे करेगा, उसकी डेंसिटी बढ़ जाएगी। हमें डेंसिटी तो बढ़ाना था क्योंकि वो नीचे स्टे करे, सेटल होए, ठीक है, सेटल सेडिमेंटेड होए, ठीक है, नीचे सेटल होए, इसीलिए हमने क्या किया, उसका फोकुलेशन किया। फोकुलेशन में वो क्या हो गया, फ्लॉक उसने क्रिएट किया। अब क्रिएट करने के बाद क्या किया हमने, फर्दर उसको प्रोसेस के लिए भेज दिया। फर्दर प्रोसेस के लिए कौन सी प्रोसेस है हमारी, प्राइमरी क्लैरिफायर, ठीक है। प्राइमरी क्लैरिफायर में क्या हो रहा है, यहाँ पर वाटर सेटल डाउन हो रहा है। वाटर सेटल डाउन होने के बाद क्या हो रहा है, जो रॉ है वो रिटर्न जा रहा है, कहाँ जा रहा है, स्लग ड्राइंग बेड में। अब स्लग, स्लग ड्राइंग बेड में क्या होता है, उसको ड्राई वगैरह किया जाता है, ठीक है। वो हमारी प्रोसेस नहीं है, वो आगे की प्रोसेस है, हमें सिर्फ प्लांट समझना है, ठीक है। प्राइमरी क्लैरिफायर में क्या किया जा रहा है, अब यहाँ से इधर वाटर ट्रांसफ़र कर दिया, सब हो गई प्रोसेस, इक्वलाइजेशन हो गया, न्यूट्रलाइजेशन हो गया, यहाँ पर कोगुलेशन भी हो गया, फोकुलेशन भी हो गया। अब हम प्राइमरी क्लैरिफायर में क्या कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा सर्कुलर होता है, ठीक है, सर्कुलर होता है ये स्ट्रक्चर। यहाँ पर पानी को सेडिमेंट होने देते हैं, ठीक है, बहुत टाइम तक पानी को रखा जाता है, सेडिमेंट होने देते हैं। सेडिमेंट होने के बाद क्या होता है, जो नीचे में सॉइल वगैरह है, बारीक जो ब-, जो भी बारीक चीज़ें हैं, जो भी, अ, रॉ मटेरियल है, वो सब नीचे आ जाता है, ऊपर में पानी सेटल डाउन होता है। अब ऊपर में पानी सेटल डाउन होने के बाद ये फर्दर प्रोसेस के लिए आगे भेज दिया जाता है। अब आगे भेज दिया गया इसको प्रोसेस के लिए, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखो एरिएशन टैंक दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से देखो क्या क्या चीज़ें निकल गई, प्लास्टिक निकल गया, ग्रिड निकल गया, ऑयल ग्रीस निकल गया, उसका टेम्परेचर मेंटेन हो गया, पीएच भी मेंटेन हो गया, साथ ही साथ जो कोगुलेशन है, फ्लोकुलेशन है वो भी हो गया, डेंसिटी हाई होने के बाद नीचे सेटल डाउन भी हो गया, ठीक है, सब हो गया। अब इसके बाद हम आगे क्या कर रहे हैं, इसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, एंड अब क्या बचा, micro organisms and the organic matter बचा, ठीक है। अब इस micro organism and the matter, organic matter का हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हम एरिएशन टैंक में दो स्टेप्स फॉलो लगा यहाँ पर की जाती हैं। एक तो एरिएशन किया जाएगा, ठीक है, एनारोबिक, एनारोबिक किया जाएगा प्रोसेस या फिर एनारोबिक किया जाएगा, ठीक है। एनारोबिक कब करते हैं प्रोसेस, कभी-कभी दोनों भी की जाती है, anaerobic and the anaerobic and the anaerobic दोनों भी प्रोसेस की जाती है। तो उसमें क्या है, उसका बी ओ डी चेक किया जाता है। अब ये बी ओ डी क्या है, ये है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। बी ओ डी क्या होता है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। इसको चेक किया जाता है कम है या ज़्यादा है। यदि कम है तो एरिएशन ही यूज़ करते हैं, एरोबिक ही यूज़ करते हैं, अगर ज़्यादा हो तो एनारोबिक यानी एरोबिक दोनों यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ज़्यादातर क्या करते हैं, एरोबिक ही यूज़ किया जाता है, ठीक है, एनारोबिक यूज़ नहीं किया जाता है, एरोबिक ही प्रोसेस यूज़ की जाती है। तो उसमें क्या होता है, देखिए यहाँ पर एयर कॉम्प्रेशन से यहाँ पर एयर प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। इसको हम चालू कर देंगे, एयर कॉम्प्रेशन को चालू करने के बाद क्या होगा, एयर यहाँ से पास आउट होंगे, पास आउट होने के बाद इस तरह से ऊपर जाएंगे, देखिए आप इस तरह से पूरे ये टैंक में, एरेशन टैंक में फैल जाएंगे। एरेशन टैंक में फैल जाने के बाद देखिए यहाँ पर जो micro organisms and the bacteria है, ठीक है, अब यहाँ पर प्रेजेंट, प्रेजेंट क्या क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, बैक्टीरिया है, साथ ही साथ हमारा ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको रिमूव करने के लिए बैक्टीरिया को सफिशिएंट एयर प्रोवाइड कर रहे हैं। अब एयर प्रोवाइड करने के बाद क्या होगा, बैक्टीरिया को अच्छा टेम्परेचर मिल गया, एयर मिल गई, साथ ही साथ उनको क्या मिल गया, ऑर्गेनिक मैटर मिल गया। अब ये ऑर्गेनिक मैटर को क्या ख़त्म कर देंगे, पूरा ऑर्गेनिक मैटर को ख़त्म कर देंगे। जी देखिए यहाँ पर बीओडी में हमने कम है तो क्या किया, एरोबिक किया। एनारोबिक में क्या होता है, जो, अ, एयर कंप्रेशन है वो नहीं दिया जाता है, एयर नहीं दिया जाता है, absence of, absent of air में वो प्रोसेस होती है। वहाँ पर ऑर्गेनिक मैटर को कैसे ख़त्म किया जाता है, एब्सेंस ऑफ एयर में, कहाँ पर, एनारोबिक में। एंड एरोबिक में क्या हो रहा है, एयर प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ एयर में ये प्रोसेस हो रही है। यहाँ पर एयर प्रोसेस, एयर, एयर दे दी हमने सफिशिएंट, ये अच्छे से इसको सरफे ये मिल गया, सराउंडिंग मिल गया, तो ज़्यादा ग्रोथ हो रही है micro organisms and the bacteria की, तो ये क्या कर रहे हैं, ऑर्गेनिक मैटर को ख़त्म कर रहे हैं। इसके बाद क्या हो गया, यहाँ पर अभी organic, uh, micro organisms and the bacteria बचा हुआ है, ज़्यादा मात्रा में बढ़ गए क्योंकि उनका रिप्रोडक्शन भी हुआ, उनको अच्छा वातावरण मिल गया, अच्छा सफिशिएंट सराउंडिंग मिल गया, तो उन्हें क्या, उनकी ग्रोथ ज़्यादा हुई और उनकी क्वांटिटी भी बढ़ गई। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो आया है तो वो क्या ज़्यादा मात्रा में बढ़ने के बाद क्या करेंगे, वो ऐसा फ्लॉक जैसा क्रिएट करेंगे। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो फ्लॉक जैसा ऐसा स्ट्रक्चर एक, एक दूसरे के पास आएंगे ना, ज़्यादा बढ़ गए तो पास आए तो फ्लॉक जैसा स्ट्रक्चर बन गया, उनकी डेंसिटी बढ़ जाएंगी। अब, अब क्या करेंगे, आगे प्रोसेस, आगे भेजा हमने सेकेंडरी क्लैरिफायर। जैसे यहाँ पर हमने सेडिमेंट होने दिया वाटर को, वैसे ही यहाँ पर भी सेडिमेंट ही होगा। जैसे ये राउंड लाइक स्ट्रक्चर है, वैसे भी ये बहुत बड़ा राउंड लाइक स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पर वाटर को स्टे होने देते हैं। स्टे होने के बाद क्या होता है, जो नीचे में रॉ है हमारा, साथ फ्लॉक्स है, वो सब रिमूव हो जाते हैं नीचे, ठीक है, नीचे आ जाते हैं, इस तरह से नीचे आ जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे नीचे आ गया और यहाँ पे कुछ मतलब अच्छा वाला वाटर ऊपर में बच गया, नीचे वाला पूरे ख़राब वाला पूरा नीचे आ गया, जो कि हमारा फ्लॉग के रूपांतर में फ्लॉग में कन्वर्ट हो गया। हमारा जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया है, फ्लॉग में कन्वर्ट होकर नीचे सेटल डाउन हो गया। उसके बाद ऊपर में हमारा वाटर है अच्छा वाला।
तो हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से देखिए, यहाँ से फर्दर इसको प्रोवाइड किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ से इसको फर्दर यहाँ पर दिया हुआ है रिटर्न स्लग पंप। ये क्यों दिया हुआ है, जैसे ये प्रोसेस हमें कंटिन्यूस में चलानी है, ठीक है। यहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म चाहिए ना, जैसे हमने एयर कंप्रेशन प्रोवाइड करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़्यादा ग्रोथ की, वैसे ही और प्रोसेस स्टार्टिंग और रहेंगी, क्योंकि बहुत सा पानी आना आ, आता ही रहेगा ना, वेस्टेज ऑफ वाटर। तो हम क्या ये प्रोसेस कंटिन्यू रखने के लिए यहाँ से थोड़ा सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पर जाने दे रहे हैं, ताकि ये जो है अच्छे से यहाँ पर प्रोसेस हो, हो सके। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो हमारा सेकेंडरी क्लैरिफायर हो गया, ये रॉ फ्लॉक्स जैसा नीचे आ गया, ठीक है। ये कहाँ चला गया, स्लग ड्राइंग बेड में चला गया, S O D S D B में चला गया। इसके बाद क्या करें, आगे हम वाटर भेज दिए। आगे वाटर भेजने के बाद क्या हो रहा है, ये जो है यहाँ पर वाटर है। अब ये वाटर पूरा हो गया क्या, हमारी प्रोसेस पूरी हो गई क्या, नहीं, वहाँ पर कुछ ना कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या बैक्टीरिया लाइव हो सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिसइनफेक्टेंट मीन्स यहाँ पर हम अब केमिकल प्रोसेस करेंगे। वहाँ पर क्लोरिनेशन होता है वाटर का, केमिकल ऐड किए जाते हैं ताकि जो बैक्टीरिया है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, वो पूरे किल हो जाए। इसलिए हम क्या करके यहाँ पर डिसइनफेक्टेंट करते हैं, जो कि हमारी केमिकल प्रोसेस, जो कि हमारी लास्ट प्रोसेस होती है, ये हो गई। उसके बाद क्या होता है, हमारा वाटर अच्छा हो जाता है, डिस्चार्ज टू सरफेस वाटर। उसके बाद हम उसको रिवर में छोड़ सकते हैं या फिर दूसरे कुछ भी यूज़ में ला सकते हैं। तो ये है फ्रेंड्स पूरी ETP means effluent treatment plant. I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए मैं बता देती हूँ आपको, यहाँ से एक दो तीन चार, ये कौन सी प्रोसेस हो गई हमारे प्रिलिमिनरी टेस्ट। उसके आगे यहाँ तक होती है हमारी, अ, जो है प्राइमरी ट्रीटमेंट। उसके बाद यहाँ से, अ, यहाँ, यहाँ तक प्राइमरी हो गई। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक हो जाती है हमारी बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, ठीक है, बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट हो गई। देखिए यहाँ से यहाँ तक जो है ये प्राइमरी ट्रीटमेंट जो कि आती है फिजिकल ट्रीटमेंट में, वो जो यहाँ से यहाँ तक है वो हमारी हो गई बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, और यहाँ से इधर जो हम केमिकल ऐड कर रहे हैं वो हमारी हो गई केमिकल ट्रीटमेंट, ठीक है। इस तरह से इसको डिवाइड किया गया है, बहुत सिंपल है, अच्छे से समझिए। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया, आ गया होगा। कुछ डाउट्स होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे। Thanks for watching and best of luck for your career.